निवश्कार स्वराज एक्स्प्रेस आप देख रहे हैं और मैं हूँ आपके साथ काजल दुबे और इसके साथी अब आपको सीधे लिए चलते मदप्रदेश के उजयन जहां स्वचिता मित्रों का समान समहारोय आयोजित हो रहा है जिसमें मुख्यमंत्री मोहन यादव शाम आये करतलजवनी के साथ इन अभूतपूर पलो के हम सभी सायोगी बने हम सभी के लिए गर्व की बात है आग रहे है मानिनी मुख्यमंत्री जी डॉक्टर मोहन यादव ची से कि मानिनी राशपाल श्री मंगुभाई पटेल जी का स्वागत करें और उससे पहले महाकाल लोग उस्मृति चिन्न को भेच कर रहे हैं मानिनी राशपाल श्री मंगुभाई पटेल जी और साथी में मा मारे आज के कारिक्रम के मुख्यतिती मानिनी राश्पती, श्रीमती, द्रॉपती, मुर्मूँ जी का हारदेक स्वागत है, हारदेक अभिनंदन है। बाबा महाकाल के नगरे उज्जेन में। आध्रे करेंगे मानिनिय मुख्यमंत्री जी टॉक्टर मोहन यादर्ची से कि वे पुष्प गुच के साथ मानिनिय राजपार श्रीमंगु भाई पटेल जी का स्वागत करें निवीदन मानिय मुख्यमंत्री जी से कि वे मानिय मुख्यमंत्री जी डॉक्टर मोहन यादर जी को पुष्प गुच भेट कर उनका स्वागत करें अभिनंदन करें और अब हम आमंतित करते हैं मानिनी मुख्य मंत्री जी को जिनोंने उज्जेन में महाकाल लोग और वैदिक घड़ी की परिकल्पना को मूर्त रूप देने में मुख्य भूमिका का निर्वहन किया और आज वह आयोजिक की भूमिका में है ऐसे हमारे यश्यस्वी मुख्य मंत्री जी से आगरे है स्वागत भाशन के लिए ज्यान विज्यान ध्यान की नगरी बाबा महाकाल की पावर नगरी मा छिप्रा का पवित्र तट और देश की सबसे सर्वोच संस्था पर विराजमान दुनिया के सबसे बड़े लोगतंत्र की अजनायक महमहीम स्रीमति द्रोपनि मुर्मुजी का जोरदार अभिनन्दन करे हमारी अपनी बाबा महाकाल की नगरी में आज का दिन इतना पवित्र है अयोध्या मत्रा माया कासी कांचे वंतिका पुरी द्वारा वतिष्चे व सुप्ताइते मोक्षदाई का साथ पवित्र तम नगरियों में से एक बाबा महाकाल की नगरी में आज का दिन स्वनक्षरों में लिखा जाएगा महामाहिम हमारे बीच पधारी है एतिहासिक एक नई बड़ी सोगात ले करके आज के इसी कारिकरम में हमारे बीच यसस्वी हमारे महामाहिम स्रीमान मंगुभई पटेल गवर्नर साथ भी मौजूद है मैं उनका उज्जेन की ओर से, आपकी ओर से, सरकार की ओर से स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ, बंदन करता हूँ मंचपनी विराजमान हमारे उपमुख्य मंत्री स्रिमान जगदिश देवडा जी हमारे वरिष्ट मंत्री स्रीमान कैलाज जी विजयवर्गी जी हमारे PW मंत्री स्रीमान राकेश सिंग जी हमारे प्रभारी मंत्री गोत्म टेटवाल जी हमारे जल संसादन मंत्री स्रीमान तुलसी राम सिलावड जी हमारी राज्यमंत्री स्रीमती डक्टर प्रतिमा बागरी जी इस अउसर पर मौजूद आप सब आगन्तु कतिथीगन इस नगरी के सभी विकास के परिचायक भाईयों बहनों पत्रकार साथियों प्यारे मित्रों आज त्रिकाल दर्सी बाबा महाकाल के आगन में हम सब के लिए तो ऐसा लग रहा कि दिवाली भी हो गई और होली भी हो गई दोनों आनन हमारे बीच बरस रहा है इसका एसास हमको हो रहा हर युग में हर काल में हर समय जिसका अस्तित्व रहा ऐसी पुण्य सलीला छिपरा के किनारे स्थापित ये नगरी अवन्तिका जिसका हर युग में अस्तित्व रहा है और हर काल में अपने विकास के आयामों से सदेव लोगों की उतकर्स की परिचायक रही है ऐसा कहते है कि यहां आकर के जो सोचता है जैसा सोचता है इस म्रत्यु लोग में वो सब उसके जीवन में परमात्मा दे देते हैं इसलिए उतकर्सी नगरी इस नगरी का नाम एक उच्देईनी भी इसलिए है और आज के सहुसर पर हम सब का सोभाग ये है जब हमारे महामाईम उच्जेन आई है तो वो केवल मंदिर या विकास के काम के लिए नहीं आई है वो हमारी सिक्षा की नगरी को भी पवित्र करने आई है जो पाँच हजार साल पहले भगवान कृष्ण की सिक्षा नगरी के नाते से अलंकरत एक उसका बड़ा गोरव और सम्मान है मुझे इस बात की भी प्रसनता है काल के प्रवहा में हमेशा प्रत्वी पर सुद्धता के नाते से काल के समय के लिए भी उच्जेनी का अपना महत्व रहा है इसलिए काल की नगरी अर्थात महा काल की नगरी सबका समय नियत है ना बढ़ेगा ना घटेगा जन्म और मुरत्व के बीच के समय में हमारे हाथ जितना सुब हो सकता है वो पुन्य और प्रारद्ध को अपने जीते जी काल में मनुष्य काया से करतार्थ करने की नगरी भी उज्जेन है जब इस बात के लिए हम आगे बढ़ते हैं तो यसवी प्रध्यानमंत्री का इस्मरण करना चाहूंगा यसवी प्रध्यानमंत्री सिर्मा नरेन्द मोधिजी के लिए हम सब यही से अभिनन्दन करते हैं जिन्नोंने जफसे सत्ता समालिये 2014 से लगा कर आज तक का गौरों हासिल करने के प्रत्य आयाम को उनने चुआ है उसमें एक बड़ा काम सबसे आदा विकास के सबीस छेत्रों में करते-करते जो उन्होंने एक सफाई मित्रों के माध्यम से सचता का हम सब को जो संदेज दिया है ये वाकई भूतों न भविश्चती सचता के लिए ज सचता मित्रों सफाई कर्मियों उनका तो बंदन करता हूं अभिनंदन करता हूं यसोश्वी प्रधान मंत्री के जन्म दिवस से लगा करके एक अक्तूबर तक ये जो लगातार पक्वाड़ा मनने वाला है ये माननी प्रधान मंत्री जी की उस भावनाव को भी रिखांकित करता है और हमारे सफाई कर्मियों की बड़ी भूमिका को भी हमको एसास कराता है हमारे सभी स्वच्चता कर्मी सफाई कर्मी हमारे भाई बिमारी और जिंदगी दोनों के बीच जो मजबूत दिवार के तरह खड़े रहते हैं ऐसे सभी सफाई कर्मियों मित्रों को प्रणा करता अपने जीवन को इस समूची सचता के अभियान में पुष्प की तरह जीवन भर चड़ाने का संखल्प लेकर के जीते जी देवताओं की सिर्णी में आते हैं देवता वो होते हैं जो सदेव देने के लिए लालाइत होते हैं और लालाइत होने के भाव में उनकी मन की नि प्रिलिप्तता उनका पवित्र भाव इसी भूमिका में हमारे सुचता कर्मी आते हैं जिनके जीवन में सबके लिए सुखानद वेवो स्वयम के लिए कष्ट ये उनके मन का संकल्प है ऐसे में उनकी भूमिका छोटी नहीं होती है मुझे गर्व है यसी प्रदान मंत्री ने ये सुचता का अभियान चलाया और लगा तार चलाते चलाते हमारी भारत के अंदर की उन लंबी परंपरा को स्थापित किया जो वेदिक सब्विता के काल से मनसा का वाचा कर्मना की तरब एहसास कराती है मनसे वचनसे कर्मसे हमारी निर्मलता सच्चता की परमात्माने भी कामना की और आसिरवात दिया है। आज के सहुसर पर सरकार के मध्यम से मैं सभी सुच्छता कर्मियों को बढ़ाई देना चाहूंगा मानने महामईम को बताना चाहूंगा हमने अपनी सरकार में एक गोरोप आया है यह सश्वी प्रदान मंत्री के सभ्यान का हमारा अपना मद्य प्रदेश देश के सभी प्रदेशों में दूसरे नंबर पर आया है हमारा सबका सोबाग यह राज्जी के नाते से और आपके आसरवाद से हम प्रयास करेंगे हम नंबर एक का इस्थान भी हासिल करें लेकिन एक और जानकारी भी दिना चाहूंगा दुनिया की सबसे भारत की सबसे सच राजधानियों में से अगर किसी ने राज जिने अपना स्थान या गोरों हासिल किया है वो भी मद्यपरदेशे जपनी भारत की सबसे सच राजधानी भोपाल को ये दरजा मिला है और एक और बड़ी बात सचता से हमारा इतना मजबूत रिस्ता है भारत की सबसे सच नगरियों में से भी साथ बार से मद्यपरदेश ने इस गोरों को इंदोर के माध्यम से हासिल किया है ये भी हमारे ले गरों और गोरों की बात है ये हमारा सोभाग ये है आज के सवसर पर जब हमारा अपना राज दूसरे नमबर पर हमारी राजधानी पहले नमबर पर हमारी नगरी जो सेवन इस्टार की करम में सबसे पहले नमबर पर लगातार साथ बार से आ रही है तब हमने नेने किया है कि ऐसे में हमारा ये सच्छता के अभ्यान को जो उचाईयों तक पहुचाने वाले हमारे प्रथम कर्मी के ये उद्धा हैं उनके लिए भी सरकार के माद्यम से इस दिसा में ध्याना करसित किया जाए तो हमने निर्णे किया है प्रत्य एक नगरी की जो रेटिंग माननी प्रधान मंतरी के पेरामीटर्स में तै हुई वो एक नमबर से लगा करके साथ नमबर तक की सभी नगरियों के कर्मियों के लिए जो एक स्टार में आएंगे उन सभी कर्मियों को एक हजार प्रती स्वच्चता कर्मी उसको हम पुरुसकार देने वाले हैं जो दो नंबर की रेटिंग में आएंगे वो सभी को दो हजार रुपय प्रती हमारे स्वच्चता कर्मियों को लाब देंगे मत्यप्रदेश में उज्जेन तीसरे नंबर की डेटिंग में आता है तो यहां के प्रत्यक सच्चता कर्मियों को तीन हजार रुपे की हमने अपनी ये रासी भेट करने का निर्णे किया है जिसके बलबूते पर हमारे हजारों सच्चता कर्मियों को आज आपकी मौझूदगी में ये अवार्ड दिया जाएगा आज के साथ एक और बड़ा काम हमने या किया है हमने मद्यप्रदेश की इस नगरी में बाबा महाकाल के महालोग बनने के बाद हमने नताय किया कि मद्वदेश में पासान की पत्थर की प्रतिमा नहीं बनती थी और बड़े पेमाने पे धार्मीक नगरी में दूर दूर से लोग आते हैं तो हमने नेने किया कि बाबा महाकाल की महाकाल की प्रतिमा महालोक में बनने वाली जो एफार भी की थी उनको पासान की पत्थर की बनवाएंगे और यहाँ पे पत्थर सिल्प को भी प्रोचसान देंगे इसी नाते से हमने अपने इस उज्जेन में आज आपकी मौजूद्गी से पत्थर सिल्प का भी काम प्रारंब किया भविश्ची की द्रश्टी से अपने पुसपो के आधार पर भी पुसप जो बाबा महा काल के मंदिर पर चड़ाये जाते हैं या बाकी अन्यान स्थानों पर चड़ाते हैं ऐसे में वो पुस्प बाद में किसी के पेर में नहीं आएन भावनाओं का अपमान नी हो और हमारी वापस दुबारा रीसाइकल में क्या उपियोग हो सकता है मानि महामाईम से भोत हमने प्रेम से अगर क्या उनने सबको प्रोफसान भी दिया पुस्पो से अगरबत्ती बनाना पुस्प से अलग-अलग प्रकार की चीजे बनाना ये भी उनने देखा है और हम बाकी के सारे मंदिरों पे ये करम जारी करने वाले हैं जिसके माध्यम से पुस्पो का भी बहतर उपियोग हो सके ये काम करते करते एक और बड़ा काम आज आपकी मुझूद्गी में हो रहा है हमारे लिए मध्यपदेश में आर्थिक राजनादनी के नाते से इंदोर का अपना महत्व है और ये नगरी इंदोर की महरानी अहिल्या भाय का 300 वा जन्म उत्सो चल रहा है ऐसे में महरानी अहिल्या भाय को भी विनम्र स्रद्दान जली देते हैं तत्समय की सासिका जिनके सासनकाल के लिए आज भी लोग नाम लेते रोमांचित हो जाते हैं उत्सा उमंग धार्मीक स्रद्दा अंदर से आदर की सासन की सू विवस्था इस्ताबित करती है इसका रिकार्ड उनने बनाया नारियों की सेना बनाना नारियों को प्रोस्थान देने के लिए विद्वा विवासे लेके नारी कल्यान की सारी योजनाओं को चलाना कुशलता के साथ अपने दुस्मनों से निपटना सासन की विवस मिर्मान कारे का सुभारम भी आपके करकमलों से होने वाला है मैं आपको बदाई देना चाहता हूँ जो औरदार अविदंदन करें 1630 क्रोड की लागत से आज की नवीन सुड़क का आपके माद्यम से एक नया इतिहास लिखा जाएगा जिसके माद्यम से ना केवल इंदोर अद्धिप्रदेश के लिए नहीं अब पूरे देश से और देश तो क्या दुनिया से लोग उज्जेन आते हैं ऐसे में आने जाने के लिए ये शिक्सलेन विकास का नया किर्थीमान बनाएगी ये मैं आप एक्षा करता हूँ और इसनाते से आपको धन्यवाद भी देता ह आपका अभिनंदन भी करता हूँ जिसके कारण से आपके आने मात्र से ये बड़ी सोगात उज्जेन और इंदोर के बंधों को मिलने वाली है मेरी अपनी और से आज के सवसर पर मैं एक बार फिर मद्वदे सरकार के द्वारा चलाये जा रहे है विवित कामों के साथ आपक की बात को समाप्त करता हूँ बोलिये महाकाल महराजे की बहुत बहुत धन्यवार मानेनिये मुख्यमंत्री जी स्वागत भाशन के लिए सफाई मित्र स्वच्छता की धुरी है समाज को स्वच्छ और सुंदर बनाने में इनका महतपून योगदान रहता है मैंने वेदिन करना चाहूँगी मानेनिये राशपती, श्रीमती दुरौपती मुर्मूजी से, मानेनिये राशपाल जी, मानेनिये मुख्यमंत्री जी से कि वे आगे आकर हमारे सफाई मित्रों का सम्मान करने की कृपा करे और इसी क्रम में हम आमंत्र करते हैं मंच पर श्रीमती रश्मी टांकले को जो की रोड स्विपिंग का कारे करती हैं और कारे पर नियमित रूप से निर्धारित यूनिफॉर्म में आप उपस्तित रहती हैं तालियों के साथ हमारी सफाई मित्र श्रीमती रश्मी टांकले का हम स्वागत करें और इसी क्रम में श्रीमती हमारे साथ श्रीमती रश्मी टांकले माननी राश्पती महुद्याजी के शुबकर कमलों से समान प्राप्त कर रही हैं स्रीमती किरन खोड़े को मंच पर आमंदित करेंगे जो कि वाट क्रमांग 14 के कमरी मार्ग शेत्र में रोड स्विमिक का आप कार करती हैं इनके द्वारा सफाई विवस्ता निरंतर बनाई रखती हैं आप और नागरिकों को जागरुग भी करती हैं स्वचिता के प्रती इसी क्रम में आमंदित करते हैं श्रीमती शोभा बाई को मंच पर आप शेट चोरह से नर्सिंग घाट शेत्र में रोड स्विपिंग का कारे करती हैं कारे में कभी भी लापरवाही आप नहीं बरती हैं और पूर्व में भी आपको उत्रिष्ट कारे के लिए सम्मान प्राप् श्रहीद पार्क शेत्र में रोड स्विपिंग का कारे करती है नियपित रूप से आप अपने काड़े में उपस्तेत हैं पूरी कर्तवे निश्ठा के साथ आप कारे करती हैं इसी क्रम में हम आमंदित करते हैं श्री गोपाल खरे को गुपाल खरे अलक धाम गोवर्धन धाम में चैंबर लाइन खोलने का कारे करते हैं पूरी ततपरता के साथ और पूरी निष्ठा के साथ आपके द्वारा कारे किया जाता है बहुत बहुत धनिवाद मानिनी राशपती जी, मानिनी राशपाल जी, मानिनी मुख्यमंत्री जी मध्यप्रदेश में शुद्धालू का केंद्र उज्जैन और ओद्योगेक नगरी एवं व्यपसाइक नगरी इंदौर को सड़क क्रांती से जोडने के लिए आज उज्जैन इंदौर सिक्स लेन सड़क निर्मान कारे का शिला न्यास बानिनी राशपती जी के शुबत कर कमलोद्वारा होने जा रहा है आए देखते हैं इसी पर आधारित एक लगू फिल्म मध्य भारत का एक महत्वपूर्न सांस्कृत केंद्र महाकाल की नगरी उचाएं जिसकी पावन भूमी पर लाकों शर्द्धालू अर साल नत्मस तक हुने आते हैं सिहस्त महाकुम्बू 2028 को देखते हुए मानिनी प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी के मारके दर्शन एवां मानिनी मुख्य मंत्री श्री डॉक्टर मोहन ज्यादाव जितिने तितुमें कई विकास कारी किये जा रहे हैं स्टेट हाईवे राष्टी राजमार्ग जिला मार्गो सेतु बंधन यूजना अंतरगत फ्लाई ओवर स्वोर्स कॉम्पलेक्स एवं मेडिकल कॉलिज जैसी कई पर यूजनाओं का निर्मान करने वाले मद्प्रदेश तड़क विकास निकमले 2004 में गठित होने के बाद से अब तक लगबग 21,000 किलोमीटर के मार्गो एवं राज्जी राजमार्गो का उन्यान एवं निर्मान किया है उज्जैन रेलवेर स्टेशन से महाकाल मंदिर तक रूपवे का निर्मान राश्टी राजमार्ग लौजिस्टिक प्रबंधन लिमिटिट द्वारा किया जा रहा है जिसमें मद्प्रदेश शड़क विकास निगम समानवयक की भूमी का निभा रहा है उजजेन में महाकाल लोग के निर्वान हो जाने के साथ ही इन्दोर प्रदेश की आर्थिक राजधानी होने के करण इन्दोर उजजेन मार्ग पर यह तायाद में अत्यदिक वृधि होने की वज़े से इन्दोर उजजेन 4-lane मार्ग को 6-lane with paved shoulder में परिवर्थित करना ज़रू तो हुई है जिसका शिलान्यास आज महामहिम राश्पती श्रीमती द्रोपती मुर्मुजी के करकमलो द्वारा किया जा रहा है इंदौर से उज्जैन शिक्स लेन पर यूजना में कुल दो प्रिहद पुल दो फ्राई ओवर एवं शिक्स विल कुलर अंडर पास ट्रेक एवं बस ले बाय सहित इंद और उज्जैन के शहरिक शित्र में दोनों और सर्विस रोड का निर्मान कारे सम्मिलित हैं। भारती राश्ट्री राजमार्ग प्राधी करोड़ द्वारा उज्जैन गरोट देवास उज्जैन बड़नगर बरनावर और उज्जैन से जहलावार जैसे फूर लेन राश्ट्री राजमार्ग एवं दिल्ली मुंबई एट लेन एक्स्पेसवे जैसी व्रिहद यूजनाव का निर्मान की आ जा रहा है। आगरे करना चाहेंगे मानिनी राश्पती शिमती द्रौपती मुर्मूजी से क्रिप्या रिमोट का बचन दबा कर 1692 करोड रुपे की लागत से उज्जैन इंदौर 6 लेन सडक निर्मान कारे की शिला पट्टिका का अनावरेंड करने की क्रिपा करें। विनर्म निवेदन है मानिनी राश्पती शिमंगुभाई पटेर जी से उद्बोधन के लिए जिनों निस्वास्त सिक्षा खासकर आदिवासी बाहुलिश शेत्र के विकास के लिए महत्पून कदम उठाए हैं अनुवांशिक बिमारी सिकल सल एनिमिया से मुक्त बनाने के लिए संपून प्रदेश में एक जागरुकता उद्पन की है निवेदन मानिनी राश्पल मौ भारत की मण्या राश्ट्रपती महजया, स्रीमती द्रपधी मुर्मु जी, मुक्ख्य मंत्री स्री मधन यादव जी, उप्मुक्य मंत्री स्री जग्दीश देवला जी मंद्री मंदर के सभी सदश्य गांड उपस्तित सभाई मित्र गांड महनुभाव भाईयो और बैनो अधिकारी मित्रो मीडिया के मित्रो मान्य राष्ट्रपती महोदया स्रीमती द्रपदी मुरुमुजी मद्यपदेश की धर्मिक सांस्कुतिक एत्यासिक नगरी उज्जेन में आपके आगमन पर प्रदेश वासियों की और से आपका मैं हर्दिक वंदन और अभिनदन करता हूँ मुझे विश्वास है कि अध्यात में केंद्रो उज्जेन में आयोजित सफाई मित्र सम्मेलन देश में स्वच्छता केवल जिम्मेदारी नहीं पवित्र सेवा होने का संदेश प्रसारित करेगा स्वच्छता अभियान की ये पहल सफाई मित्रों की प्रतिबध्यता के साथ स्वच्छ और अध्यात्मिक रूप से ससक देश का निर्माण का संदेश प्रसारित करेगी भारतिय अगर तंत्र के सिर्ष का समाज की स्वच्छता और स्वास्ताई की कर्ण धारों के साथ सम्मात का ये अभुत पुरुव गर्वा और गवर्व का अहतियासिक प्रसंग है अपनी मेहनत और समर्पन से सहरों को साब बनाकर हमारे जीवन को स्वच्छ और स्वास्त बनाने वाले सफाई मित्रों का पहचनना उनका समर्थ और सन्मान करना समाज के हर व्यक्ति का परम करतव्य है सन्मानीच सफाई मित्रों का रदेशे बधाई देते हुवे कहूंगा कि आपका काम इश्वर की पवित्र सेवा है आप सभी हमारे लिए वंदनी है हम आपके अभारी है मन्य राष्ट्रपती महदया जी प्रदेश के विकास और स्वच्छता की दिशा में महत्व पुर्ण इंदोर उज्जेन शिक्स लैंड परी योजना की सौगात के लिए आपका धंगेवाद न्यापित करता हूँ अध्यात्मिक सास्कुति केंदरा उज्जेन आने वाले सद्धालू की यात्रा और अधित सुगम आसान बनाकर ये परियोजना क्षेत्र के परियाटन सामाजिक और आर्थिक विकास की गति को तेज करेगी इस परियोजना के सीरा नियाज और सफाई मित्रों का सन्मानित कर स्वच्छता के महत्व को बढ़ाने के प्रयासों में आपने अपना सरक्षन प्रदान किया उसके लिए प्रदेश के जन जन की और से आपका कोटी-कोटी आभार न्यापित करता हूँ देश में सफाई मित्रों का सन्मानित करने और स्वच्छता को बढ़ावा देने के प्रयासों का नेतूत्त करेगा एक बार फिर आप सभी की स्वस्तता वीरों की बलाई और सुपकामला देते हुए और राष्ट्रपती महोदया ध्रपदी मुरुवजी का अभार मानते हुए मैं मेरी बात पूरी करता हूँ अभार भरत माता की जय सादर धने बार निलाजपार श्रीमंग भाई पटेची और अब स्वणने मफसर है जिसका हम सभी को बेजबरी से इंतजार है जिनके जीवन से हम संपून भारत वासियों को प्रेणना प्राप्त होती है जिनोंने निच प्रयासों से एक सम्रद और सफल व्यक्तित्व का स् निर्मान किया है ऐसी हमारी भारत की प्रतम नारकरिक और हमारे आज की कारिक्रम की मुख्यतिती भारत की राश्पती मानिनी द्रौपती मुर्मुजी से विनर्म आगरे है आश्विर वचनों के लिए आईए आपकी कर्तल ध्वनी के बीच निवेदन करें मानिनी राश्प सच्छ भारत मिशन के तेट आयोजीत आज के सफाई मित्रों सम्मेलन में उपस्तित हो कर मैं बहुत खुश हूँ मंजपे विराजमान मज़्द प्रदेश के राजपा स्री मंगुभाई पटेल जी मुख्यमंत्री डक्टर महन यादव जी उपमुख्यमंत्री श्री जगतिश देवडा जी मज़्द प्रदेश सरकार्ग में मंत्री श्री कलास विजय बर्गिय जी श्री राकेश सिंग जी श्री तुलशीराम सिलावड जी श्री गोतम टेटवाल जी और श्रीमती प्रतिवा भागरी जी गणमन्न अतितियों अमारे सफाई मित्रों देवियों और सोजनौं। स्री महाकरशर्ज की देविज्यती से प्रकाशित तथा पावन सिप्रान दिके आशिर्बासे सिंचित इस धर्टी को में साधर नमन कारती हूं। प्राचिनकाल में इस छेत्रों को अवन्तिका कहा जाता था। अवन्तिका में अवतार लेने वाले देवादी देव महाकाल की हम बंदन करते हैं। महाकाल की नगरी अजयनी में सदियों से सिकृती, संस्कृती और सभ्यता की परंपरा निरंतर अस्तित्यों में बनी रही है। आज से लगभग 26 वर सपहले भगवान बुद्धों के समय में उजयनी अव्यक्ति राज्य की राधानी हुआ कारते थे। गुप्तकाल को भारत यो इतियास का सन्नो जुग माना जाता है। इस समय उजयन भारत का सबसे महाप पुर्यों नगर था। देवियोर सजन आज मुझे इंदर उजयन सड़क परिजयना का भुमिक उजयन करके बहुत प्रसंता हो रही है। मैं मुख्यमंत्री महदोई और उनकी पूरी टीम को इस जो परिजयना के लिए के में बहुत बहुत सुप कामनाय देती ह। इस सड़क परिजयना से ये एतिहासिक तथ्थोयाद आता है कि लोगबग दोहज़र वर्सों पहले उजयन एसी परिभन वेवस्ता के केंडर में था। जिसे आज मोटी मडेल ट्रांस्पोर्ट कहा जाता है। उजयन अंतरास्थ्यों व्यापर का अतंत मोट पुर्ण केंडर है। महागभी काईदास में मेगदूतम में उजयन की विशालता और भव्यता का अध्भूत चित्रण किया है। और कहते हैं कि जैसे देवलोग में अलाका पूरी है। उसी तरह मनुश्यों लोग में उजयन है। किसी भी सब्दों का लगतार दो बार प्रयोग करने से और बचते थे। उजयन का बन्न करते समय और 20 साल 20 साल का प्रयोग किये थे। देवियों और सोजन मुझे ये वाद की प्रसंता है कि उजयन माविंगी विकास के लिए उनेक प्रयास किये जा रहा है। विक्रम उजयोगपूर का विकास इसका उद्धार है। इस उजयोगपूर में मेडिकल डिवर्सेस पार्किस्ता की गई है। राज्यों में उनेक एक्स्प्रेस्स तोठा एलिवेटेड कोरिडोस पर काम चल रहा है। रेलुए और एर कोनेक्टिविटी को विक्सित किया जा रहा है। इन प्रयासों की सफलतप हैतु मैं बहुत-बहुत सुबकाबनाय देती ह। देवियों और सोजनों, मैंने जोन सेवा की आपनी यात्रा सोच्छोता के कार्या से ही सुरूप की थी। मैं आपने गुरुहनगरी टिफाइड एरिया काउंसिल की उपधकी थी। मैं प्रती दिन एक वार से दुसरे वार जाती थी। साब सोफ़ाई के कार्य का निरिखन करती थी। तो था सोफ़ाई मीत्र इवां इनों लोगों के साथ प्याम अर्षक करती थी। सोफ़ाई से जुड़े अच्छे बदलाव को देखकार फूसी महसूस होता था। पिछले दोस वर्षों में सच्छता अभयान देश प्यापी जो अंदोलन बन गया है। इसके आरह ब्याप्रक्स्तोर पर बदला हुए है। सच्छ भारत मिशन द्वारा हमारे देश बासियों में सच्छता के प्रतिजाग्र का बढ़ी है। ग्यार करण से अधिक सोचा लोई तो था लोगबोग सबाद दो लाग समुदाईक सच्छता परिशर बनाया गया है। मुईला की गईमा और स्वास्तों की शुरुक्षित रखने के लिए इस जनों आंदल की विशेस भूमिका है। बिद्धा लोई में बालिकाओं के लिए अलाग से सोचा लोई की विवस्ता करने के लिए मैं कोमेंट को बहुत बहुत धनवाद देना चाहती हूँ। उनके साथेरोता और सिख्यम में इसलिए बुरुद्धी हुई है। एक प्रतिशित आकोलोन के अनुसा सच भारत मिशन में बाचों की मुरुत्तु दोर भी कमी आई है। ग्रामिन परिवारों के स्वास्तों के से जुड़े सालाना खर्च में औसोतम पचास हज़ार रूपया की कमी आई है। देवियों सोजन मुझ्जवरोदस ने सहरी और ग्रामिन सचोता के चेत्र में अग्रोनी भुमिकानी भाई है। इन दोन ने लगादार साथ बार देश का सच्चोतम सहर बने रहने का कितिमान स्तावित किये हैं। भुपा को सब से आच्छे राजधानी होने का गोरो प्राप्थ हुई है। राजो के ओने एक सहर वाटर प्लस और ओडियेप डबल प्लस की सेड़ी में पुरस्ट किया गिया है। सोचोता के खेत्र में मुझ्दोप्रोदेश की अन्यक्य उपलब्दिया हैं। मैंने कूछी का यहां उल्लेक किया है। इन सभी उपलब्दियों के लिए में मुझ्दोप्रोदेश की सरकार और राजो के सभी निवासियों की सरहना करती हूं। तो था उन्हें बहुत बहुत बढ़ाई देती हूं। देवियों और सोजनों। स्थानियों स्थोर पर, राज्यों स्थोर पर और राष्ट्यों स्थोर पर सच्छोता की छेत्रों में हमारी उल्लोखिनियों का सब से ओधिक स्रेयों हमारी सफाई मित्रों को जाता है हमारे सफाई मित्रों पोक्ति के सच्छोता जो था है तो हमने शुरवक क्या प्रदान काते हैं, बिमाई से, गंदेगी से, स्वास्तों से, खत्रों से बचाते हैं मैं हमारे राष्टो निर्मान में बहुत बड़ी भूमी का निभा रहे हैं सफाय मित्रों का संवान करके बास्तों में हम अपना ही गोर बढ़ाने हैं सबीदेश्पासियों की और से मैं पते सफाय मित्रों को प्रेज धन्यवाद देती हूं आप सफाय मित्रों के साथ इस मिलोन में भाइदारी करके मुझे विशेस संतागा अनुभ हो रहा है सफाय मित्रों की सुरका गरीमा और कलान को सुनी सित काना सरकार और समाज का महत पूरत है मेल होल को समाज करके मेशिन होल के जरिये सफाय काने की विवस्ता की जा रही है सोफाई मीत्रों सुरोग का चीविरों के माध्यों से उनके हेल्थ स्चेकाव सुविधा प्रान की जा रही है केंदो राज्यों सर्था की विभिन्नों कोलान जोजनाओं के तहट उनको लाभानी तन्ने की प्रयास किये जा रहा है मुझे ये जानकर प्रसंदा हुए है कि मुध्य प्रदेश में औनेक सहरों को सोफाई मीत्रों शुरोखित सहर गशित किया गया है। देवियों और सोजनों सोच भारत मिशन के दूसरे चरण के द्वारा जो वर्स दो हजार पोचिस तक चलेगा हमें सम्पुल्ण सोच्छोता का लख्यों पूरा करना है। अंदेश को प्रोशारित के गवियों प्रोगोती पूर है। समदान करने है तू सोभी नागोरी को आगे आना चाहिए। इसार करें हम राष्ट्रों किता महात्मा गांधी के सच्छोता से जुड़े आदर्सों को कार्यों रूप देख पाएंगे। हम सोभी जानते हैं कि सच्छोता की और बढ़वा ग्या हमारे एक कदम पूर्य देश को सच्छो रखने में सोहायक सिध होगा। आएए हम सोभी मिलकर सच्छो भारत, सोष्ट भारत और विक्षि भारत के निराण के लिए आगे बढ़े। इसी सम्कोल पेशक के साथ आशा करते हों। भारत के एक-एक ब्योक्ति सच्छोता ही देश को सच्छो बना सकते हैं विक्षित बना सकते हैं। इसी भावाने का सभवने के साथ आगे बढ़े और देश को सो बनाएं और सोस्त बनाएं धन्यवाद, जय हिन, जय भारत, जमाकाल राश्ट्र गान झाल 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 झाल